जोखिम लिए बिना तरक्की संभव नहीं है, तो जोखिम लेने से कभी घबराएं नहीं अपने ज़िंदगी में। इसी विचार के साथ मैं प्रिया आप सभी का स्वागत करती हूँ आज की करंट अफेयर की क्लास में। वीडियो शुरू करने से पहले इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करते वक्त घंटी जरूर बजाएं। तो शुरू करते हैं हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन से। हमारा क्वेश्चन था, Public Investment Fund has bought how much stake in Reliance Retail? Public Investment Fund ने रिलायंस रिटेल में कितने हिस्सेदारी खरीदी है? तो हमारे ऑप्शन है 2.04%, 1.90%, 2%, 3.00%। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए 2.04%। सार्वजनिक निवेश कोष सऊदी अरब के संप्रभु धन कोष ने रिलायंस रिटेल वेंचर लिमिटेड में दो दशमलव शून्य चार प्रतिशत इक्विटी हिस्सेदारी के लिए 9,555 करोड़ रुपए की निवेश करने का फैसला किया है। पीआईएफ दुनिया के सबसे बड़े संप्रभु धन कोषों में से एक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, जो है National Legal Service Day come on which date? राष्ट्रीय कानून सेवा दिवस किस तारीख को आता है? तो हमारे ऑप्शन है 5 नवंबर, 6 नवंबर, 9 नवंबर, 8 नवंबर। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी 9 नवंबर। 9 नवंबर को दिन नागरिकों और कानूनी सेवा प्राधिकरणों द्वारा प्रतिवर्ष राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह कानूनी सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के अधिनियम को भी उजागर करता है। इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, जो है NPCI imposes how much percent of the cap on third party app provider TPAP transactions through UPI? NPCI UPI के माध्यम से थर्ड पार्टी ऐप प्रोवाइडर के लेन देन पर कितना प्रतिशत लगाता है? तो हमारे ऑप्शन है 30, 34, 36, 40। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए थर्टी, तीस प्रतिशत। National Payments Corporation of India NPCI ने 30% लेन देन की कैप लगाने का फैसला किया है, जो कि यूपीआई में third party app provider TPAP पर पूरा होगा। इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो है FASTag will be mandatory for all the four vehicles from when? सभी चार पहिया वाहनों के लिए फास्टैग कब से अनिवार्य होगा? तो हमारे ऑप्शन है 1 जनवरी 2021, 10 जनवरी 2021, 11 जनवरी 2021, 21 जनवरी 2021। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए 1 जनवरी 2021। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने सभी चार पहिया वाहनों के लिए फास्ट टैग्स को अनिवार्य बनाने का फैसला किया है। अधिसूचना के अनुसार पुराने वाहनों को फास्ट टैग्स के लिए शामिल किया गया है। यह निर्णय 1 जनवरी 2021 से लागू होगा। इसी के साथ देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन को, जो है Who has become the first female Indian American Vice President elect of the United States? संयुक्त राज्य अमेरिका की पहली महिला भारतीय उप, अमेरिकी उपराष्ट्रपति कौन बनी है? तो हमारे ऑप्शन है Kamala Harris, Maya Harris, Nikki Haley, Seema Verma. तो इसका सही ऑप्शन है option A Kamala Harris. Kamala Harris ने संयुक्त राज्य अमेरिका की पहली महिला उपाध्यक्ष यानी कि उपराष्ट्रपति चुनाव जीतकर और उपराष्ट्रपति बनकर इतिहास रच दिया है। वह रंग, वह रंग की पहली व्यक्ति भी हैं, मतलब अश्वेत वाली या फिर ब्राउन कलर, और इस पद पर चुनी जाने वाली पहली भारतीय अमेरिकी महिला भी हैं। चलिए इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Which nation's transitional government signed Juba peace agreement with rebel groups? किस देश के संक्रमणकालीन सरकार ने विद्रोही समूह के साथ जुबा शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? हमारे ऑप्शन हैं सीरिया, इजराइल, ईरान, सूडान। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी सूडान। सूडान की संक्रमणकालीन सरकार ने शांति वार्ता शुरू होने के लगभग एक साल बाद 3 अक्टूबर 2020 को जुबा में कई विद्रोही समूहों के साथ जुबा शांति समझौते नामक एक शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, जो है Which tennis player has equaled Pete Sampras year end world number 1 record? किस Tennis खिलाड़ी ने पीट सम्प्रास के वर्ष के अंत में वर्ल्ड नंबर 1 रिकॉर्ड की बराबरी की है? हमारे ऑप्शन है नोवाक जोकोविच, Roger Federer, Rafael Nadal, Andy Murray. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए नोवाक जोकोविच।
सर्बियाई Tennis स्टार नोवाक जोकोविच ने 6 नवंबर 2020 को रिकॉर्ड छठी बार विश्व की नंबर एक रैंकिंग हासिल की। उन्होंने अब अमेरिकी Tennis के महान खिलाड़ी पीट सम्प्रास के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है, जो उन्नीस सौ तिरानवे के बीच सीधे सीधे विश्व के नंबर एक रैंकिंग के साथ समाप्त हो गया था। और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Which nation has relaxed Islamic personal law to allow cohabitation of unmarried couple? किस राष्ट्र ने अविवाहित जोड़ों को सहवास की अनुमति देने के लिए इस्लामिक पर्सनल कानून में ढील दी है? तो हमारे ऑप्शन है सऊदी अरेबिया या सऊदी अरब, यूएई, कुवैत, बहरीन। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। संयुक्त अरब अमीरात ने अविवाहित जोड़ों के सहवास की अनुमति देने के लिए अपने सख्त इस्लामिक व्यक्तिगत कानूनों में संशोधन किया है और 21 वर्ष और उससे अधिक उम्र के लोगों के लिए शराब की खपत और इसके कब्जे पर जुर्माना लगाकर शराब की खपत पर प्रतिबंध लगाया है। इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ, जो है PM Narendra Modi launched development project worth Rs 614 crore in which city on November 9, 2020? PM Narendra Modi ने 9 नवंबर 2020 को किस शहर में 614 करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं की शुरुआत की? हमारे ऑप्शन है इलाहाबाद, पटना, वाराणसी, गांधीनगर। तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपको सही लग रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और जिन्होंने प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर सही दिया, वेल डन, कीप डूइंग, ऐसे ही आंसर करते रहिए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करते वक्त वो जो घंटी दिख रही है उसे बजाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी हम नया वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। Thank you.